नमस्कार प्रीबंदों आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे सोस्वलाजी के चेप्टर नंबर 3 के बारे में अगर आप बीए के थर्ड समस्टर में हैं तो इससे पहले दो लेक्चर आप लोग देख चुके होंगे इसका यानि की चेप्टर नंबर 1 चेप आप है यानि की बीए की तिरतिये समस्टर में आप हैं सेकंड एर तिरतिये समस्टर अभी आपने सेकंड समस्टर के परिच्छा दी है थर्ड समस्टर में आप गए हैं तो थर्ड समस्टर में आपको सोस्वलाजी में एक प्रकार से समाजिक परिवरतन के बारे में और प्रणवाजिक आंदोलन ठीक है social change and moment के बारे में आपको जाना होता है तो chapter number one में हम लोगों ने क्या समझा ता भी एक बार थोड़ा से recall करते हैं फिर इसके बाद में आगे बढ़ते हैं चेप्टर नमबर उन में हम लोगों ने समझा था समाजिक परिवर्तन की अवधारा और प्रकरती के बारे में इसके बाद में हम लोगों ने समाजिक परिवर्तन की विभिन कारकों के बारे में समझा जननांकी की कारक, परदोगी की कारक, समाजिक परिवर्तन की सांस्कृतिक कारक, राजनेतिक, कारक, मनोबग्यानिक, समाजिक ऐसे आने तमाम प्रकार की कारकों के बारे में चर्चा करी, ठीक है? इसके बाद में हम लोगों ने, अब हम लोगों क्या पढ़ना है? समाजिक परिवरतन के प्रकार समाजिक परिवरतन बेसिकली चार प्रकार विकास की अधाड़ा या विकास की अर्थ विकास की परिभासा विकास की एक परकार से बिसेस्ताएं उद्विकास का अर्थ विकास की परिभासा है और उद्विकास का जो एक परकार से मलब बिसेस्ताएं होती उनको समझेंगे और उद्विकास समाजिक परिवरतन में क्या difference है और विकास यानि development को बोलते हैं हिंदी में विकास और evolution को बोलते हैं हिंदी में उद विकास तो उद विकास और विकास में भी काफी अंतर होता है तो यह तमाम प्रकार के मुद्दों के बारे में हम जानने सोता है इनको भी जानने का प्रियास करेंगे ठीक है तो आई अब हम चर्टा करने का प्रियास करते हैं कि ये है क्या आखिरकार उद्विकास क्या है उद्विकास की अधारा को उद्विकास के कह सकते हैं social evolution कह सकते हैं अंग्रेजी में ठीक है चले एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पर करना है तो subscribe कर दीजेगा चुकि आप लोगों के जो कमेंट्स आ रहे थे लगातार आपकी demand पर ये lectures बोलें तो आपको pdf के लिए मात्र 100 रुपे पे करने होंगे हर एक subject की pdf और आपको course मलब हिंदी का course लेंगे तो उसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा हलाकि आपका Hindi subject नहीं है तो भी आप 100 रुपे पे करके ठीक है आप क्या कर सकते हो आप इन सभी subject के pdf model papers और यह सब मिलते रहेंगे आपको group said कर दे जाएगा आप directly हमसे जुड़ पाएंगे आपको करना कुछ नहीं बस 91 61,63 62 ही मेरा whatsapp नंबर है इसी पर आपको whatsapp पर करना है ठीक है कि सर जी हमको pdf notes चाहिए या हमको course चाहिए बीए 3rd semester का ठीक है आपका कोई भी subject होगा तो अधिकतर subject में पढ़ाते हैं तो उसमें cover हो जाएंगे तीन subject आपके major होते हैं एक minor होता है एक co-curricular होता है तो co-curricular का तो मैं पढ़ाता ही हूँ minor का भी आपका और major का भी सब पढ़ाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है हाँ एका subject जैसे कुछ जो एक मलब जैसे की fine art बगरा हो गए या music बगरा वाले subject हो गए उन सभी को नहीं पढ़ाते हैं बाकी सारे subject जो सामानी subject है खासर के बिये के वो सब पढ़ाते हैं तो मातर 100 रुपे में आपको सारी चीजे मिल जाएंगी तो अगर आपको course लेना है या आपको PDF पराप्त करनी है हमसे आपको directly जुड़ना है हमारे group से जुड़ना है तो आप मातर 100 रुपे पे करके जुड़ सकते हैं इस number पर आपको pay नहीं करना है उसके जब आप SMS करेंगे उसके आद में आपके पास एक scanner send करूँगा वहाँ पर आपको पिकरने होंगे ये बात आप ध्यान लखेंगे तो जल्दी से जल्दी आप course जॉइन कर लें ठीक है 91, 93, 62, 62 परसमस करके अब आए जाने का प्रयास करते हैं साब्दिक रूप से किसी वस्तू के फैलने कोई वस्तू है अगर वो फैल रही है या कोई वस्तू जो बढ़ रही है यानि कि किसी वस्तू के फैलने और बढ़ने की जो प्रवर्ती होती है यानि कि कि किसी वस्तू के जिसे कोई भी वस्तू है ठीक है, वो एक प्रकार से evolution कहा जाता है, ये इसका साब्दिक अर्थ हुआ, साब्धिक अर्थ मलब क्या होता है, अगर साब्धिक अर्थ की particular सब्द के बारे में अगर हम मध्यन करें, ये साब्दिक अर्थ देखें, यानि की सब्दों को तोड़ फोड़ करके उसका अर्थ तो ये अर्थ निकलेगा यद्दपी परतेक वस्तू का बढ़ना या फैलना उद्विकास नहीं होता है अगर माल लेते हैं अभी मैं बताओं तो ये जैसे प्यन है अभी प्यन बढ़ने लगे तो इसका उद्विकास थोड़ी नहोगा उद्विकास एक निश्चित चीजों म होता है और पृटिकुलर चीजों में होता है ठीक है उद्विकास के लिए जैसे मैं कहूं मिट्टी के बढ़ते हुए धेर को उद्विकास आप नहीं कहेंगे मिट्टी मिट्टी का बढ़ता जाएगा तो क्या हम इसको उद्विकास कहेंगे बिलकुल नहीं कहेंगे यानि कि हम मिट्टी के ढेर को उद्विकास नहीं कहेंगे उद्विकास किसको कहेंगे उद्विकास वास्तों में उद्विकास का संबंध उस फैलाव से है या उस एक प्रकार से बढ़ने से है जिसमें कोई भी वस्तु सरल अवस्था से जटिल अवस्था में आ जाती है सरल अवस्था क्या होती है जैसे कि आदिमानों थे आदिमानों की अवस्था कैसी थी सरल अवस्था थी उनको किसकी अवस्था थी रोटी, कपड़ा, मकान नहीं कि खाने के लिए कुछ मिल जाए रहने के लिए कुछ मिल जाए और पहने के लिए कुछ मिल जाए तो उनकी सामाने वसकता है थी बस ज्यादा नीट्स नहीं थी कि हमको बियाह करना है या फिर एक परकार से डीजे बनवाना है बियाह में मोटर सैकल खरिदनी है चार चक टेंसर नहीं होती थी आजकल तो भाई कितने भी पैसे हो जाएं तो आपके सारे पैसे कम ही पढ़ने लगते हैं चुकि जीवन की इतनी आवसकताएं हैं कि उन आवसकताओं की पूर्टी होई नहीं पाती है किसी तरीके से तो कहीं न कहीं पे जब आप एक प्रकार से उद्व कहा जा सकता है अगर मैं अपने सब्दों बताऊं तो जिसमें कोई वस्तु सरल अवस्था से जटी लवस्था में कठी नवस्था में जाती है उद्विकास को हम निम्न सूत्र के द्वारा प्रकट कर सकते हैं निम्नतर परिवर्तन देखें सबसे पहली बात सूत्र क्या धिरी धिरी एक प्रकार से आपको अलग लगने लगेगी और फिर उसके बादे तो उद्विकास होगा पहले निरंतर परिवर्तन होगा लगा अतार बड़े लंबे समय से परिवर्तन होगा ठीक है निरंतर परिवर्तन के बाद में निश्चित दिसा और एक निश्चित दि प्लस गुडात्मकंतर प्लस धांचे का वाकार में भिनता यह उद्विकास होता है उद्विकास किसी एक बिसेश दिशा में होने वाला वह परिवर्तन होता है जो वस्तु की आंतरिक सक्तियों के परिडाम सुरूप पैदा होता है तथा इससे वस्तु की जटिलता में भृध होती है यानि कि क्या कहा गया उद्विकास किसी एक बिसेश दिशा में परिवर्तन होता है ठीक है वा परिवर्तन होता है जो वस्तु की आंतरिक जो सक्तियों होती है उसके परिडाम सुरूप पैदा होता है यह एक प्रकार से परिवर्तन इससे वस्तु की जटिलता में ब् इसके लिए उद्विकास का सिध्धान जो है उद्विकास की अधारडा दी है डार्बिन ने चाल्स डार्बिन जो की एक जीव सास्त्री थे लेकिन उसको समाज पर एपलाई किया है समाज के लिए लागू किया किसने हरबर्ट इस्पेंसर ने हरबर्ट इस्पेंसर समाज को एक सरीर की भाती मानते मन उसके सरीर इसलिए उसको साववी सिध्धांत हिनोंने का समाज का अब इसमें क्या होता जैसे एक सरीर होती है तो सरीर एक समाज है सरीर के जो बिभिन अंग है वो एक प्रकार से क्या है वो एक प्रकार जिस तरीके सरीर की बिभिन अंग जो होते हैं सरीर के बढ़ने के सासत बढ़ते हैं समाज भी बढ़ता है समाज का भी उद्विकास होता है समाज जिनलब सरीर के बढ़ने के सासत सरीर की विभिन अंगों का भी एक प्रकार से बदलाव होता है विभिन अंगों में भी वो भी बढ़ते हैं हरबर्ट इस्पेंसर जो की साववाज के सववी सिध्धान्द के प्रणेता है उद्विकास के सिध्धान्द के लिए जाने जाते हैं हरबर्ट इस्पेंसर का कहिना है कि उद्विकास कुछ तत्तों का एकिकर्ण तथा उससे समंधित वह गती होती है जिसके दवरान कोई तत गठा होना या एकिकर्ण होता है उससे संबंधित गती होती है किसके कुछ तत्तों के एकिकर्ण से related गती होती है जिसके दोरान क्या होता कोई भी element कोई भी तत्त एक अनिश्चित या आसंबंध समानता से निश्चित और संबंध भिनता में बदल जाता है उद्विकास एक ऐ इसी वस्तू में होने वाला परिवर्तन अनेक अस्तरों से हो करके गुजरता है, यानि कई अस्तरों से हो करके गुजरता है, जैसे जैसे परिवर्तन का अस्तर बदलता जाता है, वैसे वैसे उस वस्तू का रूप अधिक जटिल होता जाता है, ठीक है, आगबर्न और आप नाम के समाज सास्त्री हैं, इन्होंने कहा उद्विकास को एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन, कहा कि एक निश्चित दिसा में होने वाला जो परिवर्तन होता है समाज में, वही एक परकार से जो है उद्विकास कहलाता है, तो उद्विकास भी परिवर्तन की एक दसा होती है, ठीक है, तो यह रहा Udbikas, अब Udbikas के बारे में गरोट थोड़ा सा और चीजों को समझे, तो Udbikas की विषेस्ताओं को समजने का प्रियास करते हैं, जब विषेस्ताओं को आप समझेंगे, तो Udbikas और अच्छे तरिके इसे आपका किलियर हो जाय, जैसे कि आधिमानों से मानों बनने की जो प्रकरिया है, वो उद्विकास की प्रकरिया के परिडाम से रोफ ही हो पाया है, चुकि एक लंबे समय से निरंतर परिवर्तन होता रहा, कारेपध्धती में परिवर्तन हुआ, सरल्ता से जटिलता की और ठीक है ये चीज़े ध्यान लखेंगे उद्विकास की अधाड़ा को उसकी निमने विसेस्ताओं के अधार पर अस्पस्ट रूप से समझा जा सकता है पहली विसेस्ता उद्विकास यानि एबिल्यूसन का सम्बंध परिवर्तन से होता सबसे पहली बात किससे होता है, परिवर्टन से, यह जिसकी अनेक अवस्थाएं होती है, यह कई अवस्थाओं में होने वाला परिवर्तन होता है, कई stages में परिवर्तन आते हैं, चुकि एक लंबी परकरिया होती है, उद्विकास कोई 10 साल या 5 साल में नहीं हो जाता है, 1000 वर्स एक परकार से 100-200 वर्स, 500 वर्स लग जाते हैं उद्विकास होने में, ठीक है, तो ये चीजे होती है, तो एक ऐसा परिवर् केवल तीन चीज़ों पर फोकस करते थे लोग, खाना रहना और एक परकार से पहनने के पर, देकिन आज कल क्या है, आज कल हमको हर एक चीज़ चाहिए, हर एक सुक्सविदा चाहिए, फिर भी कुछ ना कुछ कमी लगी रहती है, लगातार हर एक चीज मिल लगी हमको, फिर भी हमको कुछ कम्या रही है, और उसी में हम फसते चले जाते हैं, जिसके पास 10 रुपे हैं, वो 20 रुपे कमाने की सोच रहा है, जिसके पास 20 हैं, वो 40 कमाने की सोच रहा है, ऐसे 40 वाला 80, 80 से 160, तो इस तरीके से, उद्विकास सदेव सरलता से जटिलता की ओर होता है, आर इसे जटिलता की और होता चला जाएगा ठीक है तो इस तरीके से मलब जटिल माने होता है कठिन ठीक है सरल समाज से जटिलता की और एक प्रकार से उद्विकास में चेंजमेंट होता है चौथी विसेस्ता यह है कि उद्विकास जो होता है एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन होता है यानि कि चाहे सरलता से जटिलता की और हो चाहे एक परकार से एक निश्चित दिसा में होता है परिवर्तन और एक क्रम में होता है निरंतर होता है क्रमिक रूप से होता है दिरकाल में होता है ये बात आप ध्यान लखेंगे, एक निश्चच दिसा में होता है, इसकी दिसा एक निश्चच होते हैंब किसी भी दिसा में होगों, ठीक है लेकिन एक निश्चच दिसा होती है पांचवी विसेस्ता यह है कि उद्विकास बिभेदी करण की एक परकरिया है किसकी परकरिया है बिभेदी करण की एक परकरिया होती है उद्विकास इसके अलामा उद्विकास निरंतर और धीमी गती से होने वाला परिवर्तन है लगातार होता है और धीमा परिवर्तन होता है यह परिवर्तन आपको बहुत दिनों बात पता जलता है कि हाँ यह परिवर्तन हो रहा था साथवी बिसेशता यह है कि उद्विकास के दौरान वस्तू अथवा समाज में गुडात्मक परिवर्तन होता है यानि कि इसकी क्वालिटी में वस्तू की क्वालिटी में और समाज है यानि सोसाइटी की क्वालिटी में दोनों में परिवर्तन आता है उद्विकास के दौरान ठीक है इसके अलामा आंतरिक सक्तियों के फलसरूप किसी वस्तू में होने वाले परिवर्तन का संबंद उद्विकास से ही होता है जब हमारे आंतरिक सक्तियों में परिवर्तन होता है ठीक है तो आंतरिक सक्तियों के फलसरूप किसी वस्तों में होने वाला जो परिवर्तन है उसका relation किसे होता है उसका सम्मन्द उद्विकास से evolution से ही होता है नवी विसे इस्ता उद्विकास की ये है कि उद्विकास के अस्त उद्विकास जैसे मनुस जब आदिमानों था तो क्या फिर से मनुस आदिमानों होगा नहीं होगा मनुस अब और अच्छे तरीके से बढ़ता चला जाएगा ठीक है ये बात ध्यान रखेंगे दस्वी विसेस्ता ये कि भिनता इसकी प्रमुख विसेस्ता यानि कि भिनता अल से उद्विकास की बारे में कुछ बात है जो मैंने आपको बताया अब उद्विकास और समाजिक परिवर्तन ये दो ट्रम्स अलग-अलग होते हैं समाजिक परिवर्तन का एक परकार है समाजिक उद्विकास समझते हैं समाजिक परिवर्तन और समाजिक उद्विकास में अं को एक प्रकार से यहां पर रखा देखे समाजिक परिवर्तन और समाजिक उद्विकास नहीं सोसल डेबलप्पेंट एंड सोसल एबिलूशन की प्रकरती की विवेचन से यहां असपस्ट हो जाता है कि यह दोनों प्रथक अउधारणाएं हैं प्रथक मनलब अलग अउधारण परिवर्तन जो हो रहा है समाज में अच्छा होगा कि बुरा होगा किसी दिसा किस दिसा में होगा परिवर्तन का गुण और मात्रा किया कितनी मात्रा हैं परिवर्तन होगा किस क्वालिटी में चेंजमेंट होगा समाजिक परिवर्तन में यह हमको पता नहीं होता है यानि इ के बारे में हमको पता नहीं चलता समाजिक परिवरतन में लेकिन उत्विकास में पता रहता है ठीक है जबकि उत्विकास एक ऐसा परिवरतन है जिसमें दिसा एक निश्चित दिसा में परिवरतन होता है एक करम में निरंतर परिवरतन होता है क्वालिटी में चेंजमेंट होत समाज में जो भी परिवरतन घटित होता है उसको समाजिक उद्विकास की सरड़े में भी लाएं तो हो सकते हैं और समाजिक परिवरतन की सरड़े में रखें तो भी वो प्रकार से हो सकते हैं समाजिक परिवर्तन और समाजिक उद्विकास और सोशल डेपलप्मेंट और सोशल एबिलिवसन के बीच अंतरों को हम निम्न प्रकार से प्रकट कर सकते हैं इसमें कई अंतर है आए कुछ अंतर पर हम लोग फोकस करने का प्रयास करते हैं कैमरावन फोकस करो यह रहील बड़ी फेमस होई थी कैमरावन फोकस करो वाली तो फोकस करिए भाया चले पहला आंतर यह है समाजिक उद्विकास जो होता है एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन है सबसे पहले समझे एक निश्चित दिसा में परिवर्तन होता है समाजी कुद विकास जो होता है एक निश्चित दिसा में होने वाला परिवर्तन होता है ये बात आप ध्यान नखेंगे ठीक है